दोस्तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे पेटियम से परसनल लोन कैसे लें बिना किसी डाकुमेंट के आप 10,000 रुपे से लेकर 2,000 रुपे तक आप पेटियम से परसनल लोन ले सकते हैं सिर्फ 2 मिनट में आपका यहाँ पे लोन अमाउंट क्रेडिट कर दिया जाएगा आपके बैंक में अगर आपका क्रेडिट स्कोर 750 के उपर है आप पेटियम से परसनल लोन ले सकते हैं आजम इस वीडियो में पेटियम से परसनल लोन कैसे ले इसका कम्प्लीट प्रोसेस करके दिखाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं आप पेटियम अप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस खुलके आ जाएगा आप नीचे स्क्रोल डाउन करते जाएंगे आप लोन एंड क्रेट कार्ट के सेक्शन में आ जाएंगे यहाँ पे आपको पेटियम पोस्पेट, परसनल लोन, फ्री क्रेटि स्कोर, पेटियम क्रेट कार्ट को आपको ओप्सन दिख जाएगा अगर आपने अभी तक अपना क्रेटि स्कोर नहीं चक्क किया, यहाँ पे आपको आपको ओप्सन दिख जाएगा फ्री क्रेटि स्कोर आप इस पे क्लिक करेंगे, इसके बाद आप यहाँ पे परसनल डिटेल फिल कर देंगे डेटा बर्थ, इमेल आईडी और पैनकार नमबर डालेंगे, सम्मिट करेंगे आप यहाँ से अपनी क्रेटि स्कोर चक कर सकते हैं बाइ डिफाल भी आपकी यहाँ पे डिटेल फिल हो जाएगी, आप सम्मिट करेंगे आपका यहाँ पे क्रेटि स्कोर सो करेगा अगर आपका क्रेटि स्कोर साथ सो पचास के ऊपर है आप यहाँ पे पेटिम से परसनल लोन ले सकते हैं इसके बाद हम बैक में जाएंगे अगर आपको यहाँ पे परसनल लोन का ओप्सन नहीं दिख रहा है आप उपर सर्च करेंगे यहाँ पे आप simple सा सर्च कर देंगे personal spelling डाल की आप सर्च कर देंगे तो यहाँ पे आपको personal loan का option दिख जाएगा आप इस पे click करेंगे आपके सामने कुछीश type का page खुल के आ जाएगा जैसा कि मेरे सामने direct basic detail का page खुल के आ गया है लेकिन आपके सामने कुछीश type का page खुल के आ जाएगा यहाँ पे आपको banner दिखाए देगा अगर आपको यहाँ पे banner दिखाए दे रहा है यानि आप यहाँ पे qualified है personal loan लेने के लिए paytm से इसके बाद यहाँ पे आपको apply now का option दिख जाएगा आप यहाँ apply now पे क्लिक करेंगे आपके सामने basic detail का page खुल के आ जाएगा यहाँ पे pen number और data birth by default आपकी यहाँ पे fill हो जाएगी अगर आपकी यहाँ पे pen number और data birth नई fill होती है तो यहाँ पे आप pen number और data birth fill कर देंगे pen number से ही आपका यहाँ पे नाम automatic fill हो जाएगा इसके बाद यहाँ पे आप email id डाल देंगे इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ purpose आप loan यहाँ पे आप loan का purpose बताएंगे आप यह loan किस वज़े से लेना चाते हैं wedding, home renovation, business, education आप यहाँ से select करेंगे तो हम यहाँ पे personal use पे tick कर देंगे और नीचे हम done कर देंगे इसके बाद आप यहाँ पे term and condition accept करेंगे और नीचे आप proceed पे click करेंगे आपके सामने next page खुल के आ जाएगा जैसे कि हमारी यहाँ पे basic detail fill हो गई है अब आपको यहाँ पे additional detail देनी है additional detail में यहाँ पे आपको occupation type select कर लेना है अगर आप किसी सरकारी या private company में काम करते हैं salary लेते हैं तो यहाँ पे आप salary पे click करेंगे नीचे आप एंप्लाइड नेम में आपको यहाँ पे company का नाम और company के owner का नाम आपको यहाँ पे डाल देना है annual income में आपकी यहाँ पे annual income कितनी है आपको यहाँ पे annual income डाल देनी है अगर आप self implied हैं कोई business करते हैं आप इस पे click करेंगे यहाँ पे आपको business का नाम और swap का नाम डाल देना है और यहाँ पे आप annual income डालेंगे और confirm करेंगे अगर आप कुछ नहीं करते हैं तो यहाँ पे आप not implied पे किलिक करेंगे और confirm करेंगे इसके बाद आपका यहाँ पे best offer चेक किया जाएगा आपको यहाँ पे थोड़ी देर wait कर लेना है यहाँ पे आप देख सकते हैं loan amount कंग्रावच लेसन मुझे यहाँ पे 83,000 रुपए का loan amount sanction किया गया है यह नीचे आप get start पे किलिक करेंगे इसके बाद जैसा कि मुझे यहाँ पे 83,000 रुपए का loan offer दिया गया है यानी मैं maximum 83,000 रुपए का loan ले सकता हूँ आप यहाँ से loan offer को adjust भी कर सकते हैं यहाँ पे अपने हिसाब से यहाँ पे जोरत के साब से आप कम जादा भी कर सकते हैं आपको जितना amount जोरत है आप यहाँ से adjust भी कर सकते हैं यहाँ पे आपको select EMI option आपको दिख जाएगा आपकी monthly EMI कितनी होगी 6 month की मुझे यहाँ पे 3692 रुपए मुझे EMI देनी पड़ेगी और monthly interest यहाँ पे आपको 308 ठावन रुपए 7 पैसे आपको यहाँ पे monthly interest दिख जाएगा इसके बाद यहाँ पे आपको total amount दिख जाएगा जैसे कि आपका यहाँ पे 20,000 रुपए आपका loan amount है और मुझे यहाँ पे 2,100 बाउन रुपए extra देने पड़ेंगे यहाँ पे 1.79% पर month यहाँ पे interest rate आपको यहाँ पे देना पड़ेगा जैसे आपको यहाँ पे loan के amount को बढ़ाएंगे तो यहाँ पे आपके AMI के और भी option आपको दिख जाएंगे तो जैसे कि मैं यहाँ पे 40,000 amount कर देता हूँ इसको 50 कर देता हूँ तो यहाँ पे 12 month और 6 month का भी हमें यहाँ पे AMI का option दिख जाएगा आप यहाँ पे अपने हिसाप से यहाँ पे adjust कर सकते हैं तो इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे continue करेंगे तो यहाँ पे आपका KYC verification होगा, bank detail और get loan तो यहाँ पे हम नीचे continue पे click करेंगे जैसे आप यहाँ पे continue पे click करेंगे तो यहाँ पे आपको take a selfie now, आपको यहाँ पे एक selfie लेनी पड़ेगी, आप take a selfie now पे click करेंगे, आपको यहाँ पे camera के सामने face करके आपको यहाँ पे selfie ले लेनी है, तो यहाँ पे हम take a selfie now पे click करेंगे, इसके बाद आपको यहाँ पे camera की on करने की permission देनी है, आप यहाँ पे ok प थोड़ी देर वेट करना है आपको next page पे लेके जाएगा bank detail के page पे इसके बाद यहाँ पे कह रहा है sorry we can not proceed with your application यानि मैं अब यहाँ से application प्रोसीड नहीं कर पाऊंगा मुझे यहाँ से अब loan नहीं मिलेगा तो यहाँ पे कह रहा है हम आपको notified कर देंगे SMS और email के जरिये अगर यहाँ पे loan approval क्यों नहीं किया तो यहाँ पे लिखा आए why was my application not approved आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप इनके कई साय रीजन भी दे सकते हैं लेकाफ credit history law credit bureau score poor loan repayment history तो यहाँ पे कुछ भी रीजन हो सकता है अगर आपको यहाँ पे कुछ ही type की यहाँ पे problem नहीं आती तो आपके सामने bank detail का page खुलके आ जाएगा आपको bank detail फिल कर देनी है account number ifsc डालके आपको submit कर देना है आपको bank detail फिल कर देनी है आपको यहाँ पे loan amount credit कर दिया जाएगा आपके account में कुछ ही मिंटों में तो ऐसे दोस्तो आप ATM से personal loan के लिए apply कर सकते हैं लेकिन दोस्तो मेरी राय मानों आप ATM से personal loan तभी लो जब आपको पैसे की बहुत जोरत हो अगर आपका credit score अच्छा है आप bank से भी personal loan ले सकते हैं तो आसा करता हूँ दो यूट्यूब चैनल पर नए है मेरी यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें मिलते हैं दोस्तों नेस्ट वीडियो में जैहिंग